हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk के डेली टॉप 50 क्वेश्चन में आपका वेलकम है दोस्तों। तो ये वीडियो का 232वां पार्ट है दोस्तों, इससे पहले भी 231 पार्ट बनाए जा चुके हैं, वो भी आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ डेली मिलने वाले आपको टॉप 50 क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जो कि आने वाले राजस्थान की सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होने वाले हैं। तो सभी क्वेश्चन आपको रट लेना दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना, इस वीडियो को पूरा वीडियो देखना है। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। क्वेश्चन है, झुंझुनू जिला किस धातु के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, तांबा धातु के लिए प्रसिद्ध है झुंझुनू जिला। नेक्स्ट है, सिवाना दुर्ग का निर्माता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, वीर नारायण पंवार थे सिवाना दुर्ग के निर्माता। नेक्स्ट है, देलवाड़ा मंदिर परिसर में मंदिरों की कुल संख्या है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कुल मिलाकर तीन मंदिर स्थित है देलवाड़ा मंदिर परिसर में। नेक्स्ट है, स्थित दिलवाड़ा मंदिर विख्यात है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल करेक्ट है। जैन मंदिर कला के लिए प्रसिद्ध है माउंट आबू स्थित दिलवाड़ा मंदिर। लोक देवता गोगाजी का थान सामान्यतः किस पेड़ के नीचे बनाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, खेजड़ी के पेड़ के नीचे बनाया जाता है गोगा जी का थान। नेक्स्ट है, राजस्थान हरिजन सेवा संघ। नेक्स्ट है, राजस्थान हरिजन सेवा संघ की स्थापना कब हुई? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 1934 ईस्वी में हुई थी राजस्थान हरिजन सेवा संघ की स्थापना। नेक्स्ट है, राजस्थान में सोने की खोज का कार्य जिस जिले में प्रगति पर है वह है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बांसवाड़ा जिले में प्रगति पर है सोने की खोज का कार्य। नेक्स्ट है, राजस्थान में कर राजस्व आय का सबसे बड़ा स्रोत है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। मतलब उत्पाद शुल्क, वेट, कस्टम ड्यूटी, ये तीनों ही कर राजस्व आय के सबसे बड़े स्रोत नहीं हैं। नेक्स्ट है, अलाउद्दीन खिलजी की निम्नांकित विजयों को कालक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सबसे पहले रणथंभौर का किला जीता था अलाउद्दीन खिलजी ने, उसके बाद में चित्तौड़गढ़ का किला, उसके बाद में सिवाना का किला और सबसे लास्ट में जालोर का किला जीता था।
नेक्स्ट है, राजस्थान में राजनीतिक चेतना को जन्म देने वाला था। तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, Arjun Lal Sethi था राजनीतिक चेतना को जन्म देने वाला। नेक्स्ट है, राजस्थान में चित्तौड़गढ़ के पश्चात सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जैसलमेर का किला है दूसरा सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट चित्तौड़गढ़ के बाद में। नेक्स्ट है, संत रैदास की छतरी निर्मित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, चित्तौड़गढ़ किले में निर्मित है संत रैदास की छतरी। नेक्स्ट है, राजस्थान में अकबर की मस्जिद स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, Amer Jaipur में स्थित है अकबर की मस्जिद। नेक्स्ट है, राजस्थान में सबसे सर्वाधिक संख्या किस धर्म की है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, हिंदू धर्म की है सर्वाधिक संख्या। नेक्स्ट है, करवा चौथ का व्रत मनाया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, Kartik Krishna Chaturthi को मनाया जाता है करवा चौथ का व्रत। नेक्स्ट है, राजस्थान में राज्य मानवाधिकार आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सन 2000 ईस्वी के अंदर हुई थी राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग की स्थापना। नेक्स्ट है, मानव अधिकार दिवस हर वर्ष मनाया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 10 दिसंबर को मनाया जाता है मानव अधिकार दिवस के रूप में। नेक्स्ट है, शिक्षा प्राप्ति अधिकार से लागू किया गया। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अप्रैल 2010 से लागू किया गया था शिक्षा प्राप्ति अधिकार। नेक्स्ट है, राजस्थान की प्रथम विधानसभा का अध्यक्ष कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, Narottam Lal Joshi था प्रथम विधानसभा का अध्यक्ष। नेक्स्ट है, सरसों के उत्पादन में भारत में राजस्थान का स्थान है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पहला स्थान है सरसों के उत्पादन में राजस्थान का। नेक्स्ट है, सन ग्यारह सन ग्यारह दो हजार बारह में राजस्थान के नियम जिलों में किसमें सर्वाधिक वन क्षेत्र था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, करौली जिले के अंदर सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र था दिए गए सभी जिलों में से।
नेक्स्ट है, ओसिया में महावीर स्वामी को समर्पित जैन मंदिर का निर्माण किस राजा के काल में हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, वत्सराज प्रतिहार राजा के काल में हुआ था ओसिया में महावीर स्वामी के मंदिर का निर्माण। नेक्स्ट है, जोधपुर का संस्थापक थे। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, राव जोधा थे जोधपुर के संस्थापक। मीणाओं ने रियासत के किस अधिनियम के विरुद्ध आंदोलन किया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जरायम पेशा अधिनियम के विरुद्ध आंदोलन किया था मीणाओं ने। नेक्स्ट है, स्वामी दयानंद सरस्वती के सुप्रसिद्ध ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश का प्रकाशन कहाँ हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उदयपुर में हुआ था सत्यार्थ प्रकाश ग्रंथ का प्रकाशन। नेक्स्ट है, राजस्थान में स्वतंत्रता संग्राम का भामाशाह कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, दामोदर दास राठी को कहा जाता है स्वतंत्रता संग्राम का भामाशाह। नेक्स्ट, मारवाड़ी भाषा का विशुद्ध रूप कहाँ मारवाड़ी भाषा का विशुद्ध रूप कहाँ दृष्टिगत होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जोधपुर और उसके सीमावर्ती क्षेत्र में होता है मारवाड़ी भाषा का विशुद्ध रूप दृष्टिगत। नेक्स्ट है, राजस्थानी साहित्य अकादमी का सर्वोच्च पुरस्कार है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मीरा पुरस्कार है राजस्थानी साहित्य अकादमी का सर्वोच्च पुरस्कार। नेक्स्ट है, राजस्थान के जिले जहां से कर्क रेखा गुजरती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, डूंगरपुर और बांसवाड़ा दो जिले हैं जहां से होकर कर्क रेखा गुजरती है। नेक्स्ट है, उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में भारत सरकार द्वारा राजस्थानी चित्र से लेकर किस चित्र का एक स्मरणीय डाक टिकट जारी किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बनी ठनी चित्रशैली पर जारी किया था भारत सरकार के द्वारा डाक टिकट उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस संशोधन में नागरिकों के कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत नागरिकों के कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया है संविधान में। भारत और चीन के बीच चीन के बीच कौन सी रेखा सीमा निर्धारण का काम करती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मेकमोहन रेखा करती है सीमा निर्धारण का काम भारत देश और चीन देश के मध्य।
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जाखम उदय सागर पर स्थित है, यह ऑप्शन बिल्कुल गलत है। इसके अलावा कोठारी नदी पर मेजा बांध बना हुआ है, बिल्कुल सही है। बनास नदी पर बिसलपुर बांध बना हुआ है, बिल्कुल सही है। माही नदी पर बजाज सागर बांध बना हुआ है, यह ऑप्शन भी सही है। जाखम नदी पर उदय सागर बांध बना हुआ है, यह ऑप्शन गलत है। नेक्स्ट है, कडाना बांध किस राज्य में एवं किस नदी पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गुजरात राज्य में माही नदी पर बना हुआ है कडाना बांध। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इंदिरा गांधी नहर के जल का उपयोग केवल सिंचाई के लिए होता है, यह ऑप्शन गलत है। इसके अलावा ऑप्शन नंबर ए है, कुएं और नलकूप राजस्थान में सिंचाई का प्रमुख साधन है, बिल्कुल सही है, क्योंकि 60% से जो सिंचाई का कार्य होता है वह कुएं और नलकूप के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट ऑप्शन है, गंग नहर का निर्माण कार्य 1927 में पूर्ण हुआ, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर डी है, खड़िन शुष्क राजस्थान में जल संरक्षण की परंपरागत विधि है, तो ये ऑप्शन भी सही है। नेक्स्ट है, राजस्थान के नाथरा की पाल क्षेत्र में कौन सा खनिज पाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, लोहा अयस्क खनिज पाया जाता है नाथरा की पाल क्षेत्र में। नेक्स्ट है, राजपूताना के किस राज्य ने अजमेर में लॉर्ड मेयो द्वारा आयोजित दरबार में भाग नहीं लिया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कोटा राज्य ने भाग नहीं लिया था लॉर्ड मेयो द्वारा अजमेर में आयोजित दरबार में। नेक्स्ट है, टोंक मुस्लिम रियासत का संस्थापक था? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, Amir Khan Pindari था टोंक मुस्लिम रियासत का संस्थापक। नेक्स्ट है, राजस्थान में सीमेंट उत्पादन में प्रमुख जिले हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, Bundi, Chittorgarh, Kota, Sirohi, Udaipur है सीमेंट उत्पादन करने वाले प्रमुख जिले। क्वेश्चन है, वस्त्र निर्यातक नगर का दर्जा किस शहर को दिया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भीलवाड़ा नगर को दिया गया है वस्त्र निर्यातक नगर का दर्जा। नेक्स्ट है, गुरु शिखर माउंट आबू की ऊंचाई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 1722 मीटर है गुरु शिखर, जो कि माउंट आबू पर स्थित एक पर्वत चोटी है।
नेक्स्ट है, किस शासक के राज्यकाल के दौरान दिल्ली शिवालिक स्तंभ अभिलेख उत्कीर्ण करवाया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, विग्रहराज चतुर्थ के समय उत्कीर्ण कराया गया था शिवालिक स्तंभ अभिलेख दिल्ली में। नेक्स्ट है, अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर नजर, जिसे भेंट भी कहते हैं, भेजने वाला प्रथम मराठा सरदार कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए राजा साहू था, जो कि शिवाजी का पुत्र था। इसने सबसे पहले भेंट भेजी थी अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर। नेक्स्ट है, लकड़ी पर चित्र वाला चल मंदिर है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कावड़ है। नेक्स्ट है, डूंगरशाही ओढ़नी किस कला से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बाटिक कला से संबंधित है डूंगरशाही ओढ़नी। नेक्स्ट है, बागोर सभ्यता का केंद्र किस जिले में है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी भीलवाड़ा जिले में स्थित है बागोर सभ्यता का केंद्र। नेक्स्ट है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति में प्रथम विद्रोह कौन सा था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए नसीराबाद विद्रोह था, पहला विद्रोह है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति में। नेक्स्ट है, कुंभलगढ़ का किला किस जिले में है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी राजसमंद जिले में स्थित है कुंभलगढ़ का किला। नेक्स्ट है, नवनिर्मित गृह के उद्घाटन की रस्म को क्या कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इसे नांगल कहा जाता है, जब किसी नवनिर्मित गृह का उद्घाटन की रस्म की जाती है।